हलो फ्रेंट नमस्कार सलाम सच्छी अकाल मैं फरजन दली आज लेकर आया हूँ एक नया वीडियो नई टोपिक के साथ आप लोग टीवी पर न्यूज जरूर देखते हो गए और देखना भी चाहिए हमारे दुनिया में क्या हो रहा है हमारे वर्ड में क्या हो रहा है हमारे इस्टेड में क्या हो रहा है और हमारे शहर में क्या हो रहा है इन सभी की जानकारियां हमें न्यूस से मिलती है तो हमें न्यूस जरूर देखना चाहिए और हम देखते भी हैं जो हमें न्यूस सुनाता है हम उनका नाम भी जानते हैं और चेहरे से भी पहचानते हैं लेकिन हम उनकी family environment नहीं जानते कि वो उनकी family background क्या है और जैसे कोई जैंस है तो उसकी wife क्या करती है उसके कितने बच्चे है या कोई ladies है तो उसके husband क्या करते है और उनके कितने बच्चे है उनकी education क्या है ये सभी चीज हम आपको अपनी इस video में बताने वाले हैं हम आपको जो top 10 जनरलिष्ट है देश के उनके वाले हैं वताएंगे उनमें मैं आपको कुछ नाम बता देता हूँ उसमें है अंजना ओंकस्यप, सुईता सिंग, रूबिका लियाकत, सोवा यादब, सुधीर चौधरी, दीपक चौरसिया, रवीश कुमार, रजत शर्मा, अर देश के जनरलिष्ट है, हम डिटेल के साथ आपको इनके फैमिली रेग्गराउंड और इनका अवार्ड वगेरा जो मिले हैं, मैं सभी के वारे में डिटेंज से आपको बताऊंगा, अगर अभी तक आप ले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल करने को सब्सक्राइब कर लिजेगा, तमस्कार दिन बर के हर खबर से आपको करने खबरदार मैं हुश्पीता से, प्ली सब्सक्राइब अबर यूट्यूब चैनल ट्रू एंड वायरल स्टोरी एंड आल्सो प्रेस ओन बेल आइकन फोर गेटिंग नोटिफिकेशन तमस्कार दिन बर के हर खबर से आपको करने खबरदार मैं हूश्पीता से, जिस 23 माई के दिन प्रेंट्स, इसकीन पर जो आप न्यूज एंकर को देख रहे हैं, इनको बहुत अच्छी तरह जानते होगे और पहचानते होंगे, और रोज टीवी पर न्यूज सुनाते अपनी वीडियो में इनके फैमिली के बारे मैं बताने जा रहा हूँ, यह हैं सुईता सिंग, इनकी हाइट पांच फिट पांच इंच की है, यह आज तक की न्यूज एंकर हैं, इन्होंने अपनी पढ़ाई पटना यूनिवर्स्ति से की हैं, और वहां से इन्होंने इन्होंने वाले अखवार The Times of India और हिंदुस्तान टाइम जैसा की है, बाद में इन्होंने जी न्यूज सहारा जैसे चैनलों में भी काम किया है, और इनको कई अवार्ड भी मिले हैं, यह स्पोर्ट न्यूज एंकर के तोर पर बहुत काम कर चुकी हैं, और जिसकी वज़ा स हैं, इनको काफी अवार्ड मिले हैं, एक प्रोग्राम इनका आता था सौरप का सिक्सर, 2005 में उस प्रोग्राम के लिए इनको अवार्ड दिया गया, इसके अलावा और भी कई सारे अवार्ड इनके नाम हैं, अब मैं बताता हूँ आपको इनके हस्बेंड के वाले में, इनक सलेक्शे से हैं, वे सौफ्ट्वेयर इंजीनियर हैं, सुवैता बिहारी भूमियार परीवार से हैं, वहीं उनके पती, परती सिंग की आलोशना भी होती है ये गोवर्मेंट से कोई कोशन नहीं करती उसकी आलोशना होती है इसके साथ साथ 2016 में इन्होंने कहा था कि 2000 के नोट में एक नेनो चिप लेगी हुई है तो उसके लिए काफी लोग इनकी आलोशना करते हैं प्रेंट्स ये जो आप स्कीन पर देख रहे हैं इनको तो बहुत अच्छी तरह आप जानते होंगे और रोज टी पर देखते होंगे रात 9 वजे प्राइम टाइम के साथ एंडी टीवी इंडिया पर ये हैं रविश कुमार इनकी पैदाईस 5 दिसंबर 1904 में बिहार के इश्ट चंपारण के जिटबार पूर में होई है रविश कुमार एक ऐसे जन्रलिस्ट हैं जिनोंने अपनी निडरता इमानदारी और लगन के सहारे भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में जन्रलिस्मे के जंड़े गाले हैं इनको दो बार रामनाद गोईंक एक्षिलेंच आवाड मिल चुका है जोकी 2013-2017 में मिला और रे डिंक आवाड 2016 में मिला इसके अलावा इनको इंटरनेशनल आवाड मिल चुका है इनको इनके इमानदार और निडर जन्रलिस के लिए रोबन मैक से अवार्ड दिया जाता जो कि 2019 में इनको मिला था ये अपने प्रोग्राम में ऐसे मुद्द्ध उठाते हैं जो सीधे चंता से जोड़े होते हैं जैसे मेलाई के मुद्द्ध जैसे अनेमपलोइमेंट के मुद्द्ध या जिनकी नौकरी नहीं लग रही उनके मुद्ध ये दिल्ली उनिवेस्टी और इंडियन इंस्टिटूट आफ मास्क कॉमूनिकेशन में पड़े रविश कुमार की शादी नैना दास गुपता से हुई जो कि दिल्ली के लेडी श्री राम कॉलिज में पड़ाती हैं टीचर हैं इन दोनों के दो बेटिया है इस स्क्रीन पर जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये रविश कुमार की वाइफ नैना दास कुपता की हैं ये जो तस्वीर आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं ये हम और आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और पूरा भारत भी इनको बहुत अच्छी तरह जानता है और इनकी एंकरिंग इनका इस्टाइल हम सभी को पसंद है ये हैं अंजना ओमकस्यब ये 12 जून 1975 को जन्मी राची में जो की अब जाडखंड का हिस्सा है जो पहले बिहार का हिस्सा हुआ करता था अंजना ओमकस्यब के पिता ओमपिरकाश दिवारी है जो की भारतिय फोज में एक डॉक्टर थे अंजना ओमकस्यब ने अपनी स्कूलिंग राची के कैथोलिक स्कूल में और दिल्ली पबलिक स्कूल में राची में ही की इसके बाद वे दिल्ली उनिवस्टी में पढ़ी उन् में वो भाग्य से सफन नहीं हो पाई और फेल हो गई और इसके बाद उन्हों ने जामिय miria Islamiya में से 29W9 2 जन्रामलिज्म का डिपलोमा किया इसके बाद वे ऑद G News में काम किया और निउस 24 में भी ये काम कर चुकी हैं इसके साथ इस्टार न्यूज आदी चनवों में इनोंने अपना काम किया और इनको कई एवार्ड भी मिल चुके हैं जब ये बहली उनिवेस्टी में थी तब इनकी मुलाकात मंगेश कश्यप्षा होई जो कि दिल्ली के एडिशनल पुलिस कमिशनर हुआ करते थे इसके बाद उन्होंने उन्नीस सो पिच्च्या में मंगेश कश्यप्षा सादी की जो कि अंडवार निकोबार आईलेंड से आईपीएस केडर से हैं उनके एक बेटा और बेटी भी है यह फोटो जो आप इसकीन पर देख रहे हैं यह अंजना ओम कश्यप के हजबेन मंगेश कश्यप्षा की हैं आपको मैं यह भी बता दू कि एक बार न्यूस सुनाते मैं अंजना ओम कश्यप्षा ने अपना नाम अंजना ओम मोदी कह दिय कहते हैं और इनका नाम अंजना मोदी कहते हैं राजनिती अलगों में इनकी आलोशना भी होती है लोग इन पर आरोप लगाते हैं कि यह सत्ता में वेटे हुए लोगों से कोशन नहीं पूछती बलके विपर्च्य से ही कोशन पूछती हैं यह जो इसकीन पर आप तस्वीर देख रहे हैं यह अंजना पकश्चप की बेटी की है जो कि अंजना पकश्चप की ही तरह है और बहुत प्यारी सुंदर है बिग स्टॉरी जानते और पहचानते होंगे इनको भारत सरकार ने पद मिसिडी का एवार्ड भी दिया था जो गी इनकी लगन और महनत का नतीजा है यह भारत के उन चुनिंदा जनलिस्ट में हैं जिनों ने अपनी मैनस से वहां तक पहुचे और अपनी जो भी इनकी जनलिस्म होती है रिपोर्ट होती है वो न्यूट्रल होती है वो किसी का पच्छ या बिपच्छ में नहीं होती है राजदीव सर्देशाई का जन इनकी मदर का नाम नंदिनी सर्देशाई है इनकी शादी सगारिका घोष से 1994 में होई इसक्रीन पर जो आप पिक्चर देख रहे हैं यह सगारिका घोष की है जो कि राजदीव सर्देशाई की वाइफ है जो कि खोद एक टीवी एंकर है और एक चैनल में न्यूस सुनाती है जिसकों कि आप लोग भी देखते होंगे इसक्रीन पर जो आप फोटो देख रहे हैं यह राजदीव सर्देशाई और सगारिका घोष के दोनों बच्चे हैं एक बेटा है और एक बेटी है बेटी का नाम तारिनी है और बेटे का नाम इशान है और फोटो में साथ में इनक कॉलिज से किया और MA और BCL University College Oxford से किया और इनको भारस सरकार ने पदमसरी एवार्ड 2008 में दिया था इसके अलावा इनको कई एवार्ड और मिल चुके हैं इनको रामनात गोईंका Excellence in Journalism Award 2006 में भी मिल चुका है राजीव सरदेशाई पहले टाइम्स ओफ इंडिया के मुंबई ऑफिस में काम किया करते थे फिर यह 1994 में टेलिवीजन जन्रलिज्म आए और NDTV में मैं एडिटर भी थे यह फोटो जो आप इसकी इन पर देख रहे हैं इनको आप बहुत अच्छी तरह जानते और पैचानते होंगे और रोज एबीपी न्यूस पर देखते होंगे ये अपनी पिरोग्राम में डिवेट में बहुत मशूर है ये अपने डिवेट में बहुत कड़े कड़े कोशन करती है ये हैं रूबी का लियाकत इनकी लंबाई पांच फिट छेंज की है और इनका वजन पच्पन किलो का है रूबी का लियाकत का जन्व 18 अप्रेल को राइस्थान के उद्यपूर में हुआ है इनकी स्कूलिंग की शुरुवात उद्यपूर के सेंड गिरेगोरियस सीनिर सेकेंडरी स्कूल से हुई और इसके बाद उन्होंने मुंबई उनिवस्टी से बैचलर ओफ मास इंडिया किया उन्होंने 2005 में अपना गिरेजुएशन कम्प्लीट किया और इसके बाद 28 अप्रेल 2012 को नबेत कुरेशी से इनकी शादी हुई जो की पेशे से एक जन्रलिस्ट है रूबी का लियाकत ने अपने केरियर की शुरुवात 2007 में लाइब न्यूज चैनल से एज ए न्यूज एंकर की उसके बाद न्यूज 24 और जी न्यूज में रही उनका मशूर प्रोग्राम ताल ठोक करके बहुत फैमस हुआ अब वे एवीपी न्यूज पर माश्टर स्ट्रोक के नाम से प्रोग्राम की होस्ट करती है वे सुवीर चोधरी को अपना आदर्स मानती है रूबी का लियाकत को पिर्धान मंतिरी श्री नरेद्र मोदी का इंट्रव्यू लेने के लिए चुना गया था तो इन्होंने मोदी जी का इंट्रव्यू लिया था फिरेंड्स येदी रूबी का लेकत के बारे में जान कारें मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसे सीनियर जerनलिस्ट के बारे में जो भारत के यह नहीं पौरी दुनिया के लोगों का इंटर्वी नेते हैं जआ है वो अमेर्का हो जआ हो इंग्लेंड ओ इनोंने दुनिया की बड़ी बड़ी हस्तियों का इंट्रेवियू लिए आप वीडियो में खुद देख सकते हैं। आजकल वे दावायर के लिए काम कर रहे हैं, और वे है सम्मारिद व्यक्ति करनर थापड। करल थापर का जन 5 नॉवंबर 1955 में जम्मु कश्मीर की राजदानी स्री नगर में हुआ था, करल थापर अपने माबाप के सबसे छोटे बेटे हैं, उनके पिता फॉर्मर चीफ ऑफ आर्मी जनरल पिराननाथ थापर के बेटे हैं और उनकी मदर बिमला थापर हैं, ये भारत के बहुत मशूर स्कूल, दून स्कूल में पड़े, दहरा दून के दून स्कूल में एक मैगजील निकलती है, दा दून स्कूल वीकली, उसके वे एडिटरिंग चीफ थे, इसके लावा इंगलेंड के इस्टो स्कूल में ही पड़े, करल थापन ने 1977 में रेंब्रोग कॉलिज टेम्ब्रिज से एकनोमिक्स एन पॉलिटिकल फिलोसोफी में गिनेजोसन किया, और इसके बाद 1977 में ही ये केम्ब्रिज यूनियन के पेसियन रहे, इन्होंने सेंट एंटोनीज कॉलिज ऑक्सफोर्ड से इंटरनेशनल रिलिशन्स पर डॉक्टरेट भी किया है, करल थापन ने जन्रलिज्म की अपनी केरियर के शुरुआज नाई जी अरग के एक अखवार तक टाइम से सकी, उन्होंने इंग्लेंड से लेकर भारत तक कई देशों के मीडिया हाउसेज में काम किया, जिसमें BBC, दूर्गरसान, CNN, IPN, इंडिया टूरेज जैसे तमाम ऐसे मीडिया हाउसेज हैं, जहां पर ये काम कर चुके हैं, करनार थापर को लगबग 15 एवार्ड मिल चुके हैं, इन सभी एवार्ड का नाम अभी बताना संभव नहीं हैं, क्योंकि ये हमारी ब्यूडियो बहुत लंबी हो जाएगी, अगर हम सभी एवार्ड के नाम बताएंगे, उन्होंने बहुत सी किताबे भी लिखी हैं, जिन मैं पिर्मुक किताबों के मैं आपको नाम बता देता हूँ, जिस मैं Face to Face, India, Sunday, Sentiments, Wisdom Tree, Devil's Advocate, करन थापर, 2007 में बहुत मशूर हुए चब्बे प्रिधान मंतरी नरेंद्र मुदी जो कि उस समय गुजरात के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, का इंटर्व्यू ले रहे थे, इंटर्व्यू लेते हुए तीन मिनट भी नहीं हुए थे कि नरेंद्र मुदी जी ने वह इंटर्व्यू आ गए करने से मना कर दिया था, इस बारें करार थापर ने अपने BBC को दिये गए इंटर्व्यू में क्या का देखिए? आपने नरेन मोदी का इंटर्व्यू लिया था और वो बीज इंटर्व्यू में वॉक आउट कर गए थे क्या है उसकी कहानी असल में उनों ने कुल तो कभी छोड़ा है नहीं क्योंके वो कभी नराज नहीं हुए लेकए उनकी पस्यंस लगँषी निनत का इंटर्वू था नहीं का इंटर्व्यू हम इंटर्व्यू था मॉट तो आप एन इमेच प्रूमूपूज एंडिए ए प्रहूज है कि अणिए अजर प्रहूज है and he said to me but that was only a spoken comment not a written one so I said but does it matter if the Chief Justice speaks in these terms and we bandied around like this I also pointed out to him that out of some 4,500 cases almost 2,600 had been transferred out of Gujarat there were other comments that the Supreme Court had made and I said all of this clearly suggests that it's not just a handful of people but many others and at that point I think he said to me I'm happy for people to think like this right and if this is your thinking go ahead I want water so I said Pani to aapke bagal mein pada api lijega and I realized I want water was just a bahana he actually wanted to end the interview and he took his mic off and the interview finished we then spoke for about another hour while I tried to persuade him to do the interview he was very hospitable and sweet he kept giving me tea and with I friends to eat a bharat ke bharat ke bharat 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 journalist karanthapar You can tell us it's the first time you might have a shabana It is also the photo which you look for on screen this photo that you hear from the face. This photo which you can see on screen we know, you've got good information on TV and you can see this photo in 5 feet 6 inches of the image one which is the Akimah TV News Bar News Anchor Aلف is the last photo of the kawarat magazine, the को यूबी के अलाबाद में हुई थी उन्होंने इंजीनियरिंग में ग्रेजिवेशन किया शोबना यादव की शादी संजीब कुमार यादव से हुई है जो की एक IPS पुलिस ऑफिसर है और दिल्ली पुलिस में देप्टी कमिशनर ऑफ पुलिस हैं शोबना यादव और संजी बीटी पिर्दान की है उन्होंने अपना केरियर की शुरुआत न्यूज एंकर के तौर पर इंडिया नूज चैनल से की और बाद में उन्होंने एवी पी न्यूज चैनल को जॉइन किया यह जो आप स्क्रीन पर फोटो देख रहे हैं यह उनके हजवेन संजीब कुमार या चैनल से बाद में पर तस्वीर देख रहे हैं इनको तो आप लोग सभी अच्छी तरह जानते होंगे और पैचानते होंगे यह पिछले 21 साल से अपने देश की बड़ी-बड़ी हस्तियों को सेलिविर्टी को पॉलिटीशिंस को अपने कटगरे में बिठाल रहे हैं और 750 से जादा लोगों का यह इंटर्व्यू ले चुके हैं कटगरे में बिठाल कर और यह पिछले 21 साल से इस प्रोग्राम को चला रहे हैं और यह हैं रज़त शर्मा रज़त शर्मा हैं इंडिया टीवी के चेर्मेन और एडिटर इंचीफ हैं रज़त शर्मा को 2015 में भारत सरकार की तरफ से पद्मा भूशड का प्रुसकार भी मिल चुका है रज़त शर्मा अपने प्रोग्राम में सेलेविरिटीज वगेरा को अपने कट गरे में बिठाल कर इतने तीखे और जवर्दस सबाल पूशते हैं कि जवाब देने वाले चक्रा जाते हैं आपको रज़त शर्मा की परस्नल लाइफ के वारे में बताओं तो इनका जन 18 फर्वरी 1957 में दिल्ली के सबजी मंडी एरिया में हुआ था इन्होंने दिल्ली के मशूर कॉलिज श्री राम कॉलिज ओफ कॉमर्स में पढ़े और उन्होंने वहाँ से एमकॉम किया रज़त शर्मा ने पढ़ाई के दोरान राष्टिय स्वयम सेवक संगी की चात्र साखा अखिल भालतिय विद्यारती परिशत को जोईन किया था और फिर 1997 में उने लीतू दवन से शादी की है रज़त शर्मा दिल्ली आंड डिश्टी क्रिकेट एसोशेशन के प्रेजिजेंट भी हैं फ्रेंड्स ये थी रज़त शर्मा के बारे में जानकारी है आप ये जो तस्बीर इस्कीरिन पर देख रहे हैं ये आप बहुत अच्छी तरह जानते और पैचानते होंगे ये हैं दीपक चौरसिया इराक और अमेरिका के वार में बहुत फेमस हुए इन्होंने डारेक इराक से अपनी रिपोर्टिंग की और पबलिक को लाइब दिखाया तभी से लोग इनको बहुत अच्छी तरह जानते और पैचानते हैं गिराउंड जीरो से इनकी की गई रिपोर्टिंग लोगों को बहुत पसंद आई दीपक चोरशी आगाजन अठाई दिसंबर 1968 को मद्दे प्रदेश के इंदोर में हुआ था इन्होंने अपना जन्रेलिज्म का डिप्लोमा दा इंडियन इंस्टिटूट आफ मास कोमुनिकेशन न्यू डैली से किया फिर इनकी शादी अना सोया रॉय से हुई इनके एक बच्चा है इन्होंने कई मीडिया हाउसेज में काम किया है इसके लावा ये डीडी न्यूज में भी काम कर चुके हैं फ्रेंड्स ये जानकारी थी दीपक चोरशी आगे बारे में फिरेंड्स ये जो आप स्कीन पर देख रहे हैं इनको बहुत अच्छी तरह जानते और पहचानते होंगे ये हैं अरलब गोस्वामी जो की रीपब्लिक मीडिया नेड़वर्क के मैनेजिंग डारेक्टर एंड एडिटर इंचीफ है इनका जन 7 मार्च 1973 को असम के गवाड़ी में हुआ था इनके फादर का नाम मनरंजन गोस्वामी और मदर का नाम सुपिर्वा स्वामी है इनकी मदर सुपिर्वा स्वामी इंडियान हार्वी में 30 साल की सेवा देने के बाद एजे करनल रेटायर हुई थी उन्होंने भारतिय जनता पार्डी को जोईन किया और 1998 की लोकसवा चुनाव में भारतिय जनता पार्डी के टिकेट पर गवाड़ी स कंचुटेंची से लड़ी जो की हार गई अललब गो स्वामी की शादी साम में विराता राय से हुई अललब और साम में विराता राय के एक बच्चा भी है परणब गोसभामी ने अपने 10 क्लास दिल्ली केंट के सेंट मेरी स्कूल से की और वार्मी क्लास जबुलपुर्ण से की वैसरे की डीगरी इन सोस्यलोजी दिल्ली के हिंदू कॉलिज से किया इन्होंने अपने केरियर की शुरुवात दा टेली के राफ से कि इसके बाद एंडी टीवी, टाइम्स नव और रिपब्लिक टीवी जैसे चैनलों में काम किया आप इनको इनकी प्रियोग्राम में बहुत जोर जोर से चीक चीक कर बोल कर फटा फट न्यूज सुनाती हों देखते होंगे इन्होंने ही जन्नलिजम में चीक चीक कर न्यूज सुनाने की परंपरा शुरू की है तो फ्रेंड्स ये जानकारी थी अरलब गोस्वामी के बारे में तो फ्रेंड मैंने आपको अपनी इस वीडियो में भारत के दस बड़े और फैमस न्यूज एंकर के बारे में बताया और उनके family background के बारे हैं बताया उनके बीबी बच्चों के बारे हैं बताया तो मेरी ये वीडियो आपको कैसे लगी जरूर मुझे बताईए हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी हमारे चैनल को subscribe करिए और हमारी वीडियो को like करिए share कीजिए और comment लिखिए जिससे हमें पता रहे हैं कि हमारे वीडियो कैसी है प्लीज सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल ट्रू एंड वाइरल स्टोरी एंड आल्सो प्रेस ओन बेल आइकन फोर गेटिंग नोटिफिकेशन